नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल VOP HINDI। मैं हूं आपके साथ मयंक तिवारी। गाजियाबाद में सोमवार को एक ऑटो ड्राइवर की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। परिजनों का आरोप है कि रविवार रात में दुर्घटना के बाद पुलिस उसे पकड़ कर ले गई थी। पुलिस ने चौकी के अंदर उसकी जमकर पिटाई की। देर रात जब पुलिस ने उसे परिजनों को सौंपा तो उस दौरान वो बेहोश था। अस्पताल में पहुंचने के आधा घंटे के बाद ही उसने दम तोड़ दिया। पुलिस पर थर्ड डिग्री देकर मौत के घाट उतारने का आरोप लगा है। सुबह से परिजन हंगामा कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद में ऑटो यादव धर्मपाल यादव की कथित तौर पर पुलिस की पिटाई से मौत का मामला तूल पकड़ रहा है। कनावनी चौकी प्रभारी रविंद्र कुमार और दो कांस्टेबल के खिलाफ गैर इरादतन हत्या आईपीसी 304 का केस दर्ज कर लिया गया है। इधर अखिलेश यादव ने इस प्रकरण को शर्मनाक बताते हुए एक करोड़ रुपए के मुआवजे की मांग की है। उन्होंने कहा कि यूपी पुलिस निर्दोषों की हत्या कर रही है। 25 साल के धर्मपाल यादव मूल रूप से जिला कासगंज में आमापुर थाना क्षेत्र के गांव नगला बांस के रहने वाले थे। वो परिवार के साथ गाजियाबाद में इंदिरापुरम थाना क्षेत्र के कनावनी गांव में रहते थे। धर्मपाल ऑटो चलाते थे। बहनोई अरविंद यादव के अनुसार रविवार रात 10 बजे धर्मपाल ऑटो से घर लौट रहा था। रास्ते में एक साइकिल से टक्कर हो गई। इसके बाद कनावनी चौकी की पुलिस धर्मपाल को ले गई, उसे खूब पीटा। रात डेढ़ बजे पुलिस ने धर्मपाल को बेहोशी की अवस्था में परिजनों के पास सुपुर्द किया और उसके आधे घंटे बाद उसकी मौत हो गई। परिजनों का आरोप है कि पुलिस की पिटाई से मौत हुई है। इसे लेकर सोमवार को दिन भर हंगामा भी चला। इस मामले में इंदिरापुरम थाना पुलिस ने सोमवार रात कनावनी चौकी प्रभारी रविंद्र सिंह और दो कांस्टेबलों के खिलाफ गैर इरादतन हत्या का केस दर्ज कर लिया है। डीसीपी दीक्षा शर्मा का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार है। इसके अलावा हॉस्पिटल इमरजेंसी की सीसीटीवी देखी जा रही है, जिसके अंदर धर्मपाल को पीटने का आरोप लगा है। फिलहाल मुकदमा दर्ज कर गहराई से छानबीन की जा रही है। तथ्यों के आधार पर आगे की कार्रवाई होगी। इस मामले में सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने ट्वीट करके कहा, कानपुर में बलवंत सिंह के बाद अब गाजियाबाद में ऑटो चालक धर्मपाल यादव की पुलिस हिरासत में मौत बेहद दुखद, शर्मनाक। दोनों मृतकों की पत्नियों को सरकारी नौकरी और परिजनों को एक एक करोड़ का मुआवजा दे सरकार। samajwadi party ने ऑफिशियल हैंडल से ट्वीट करते हुए कहा, गाजियाबाद में पुलिस हिरासत के दौरान पिटाई से ऑटो चालक धर्मपाल यादव की मृत्यु अत्यंत दुखद। samajwadi party पीड़ित परिवार को 5 लाख रुपए से आर्थिक मदद करेगी। मृतक की पत्नी को सरकारी नौकरी और 1 करोड़ का मुआवजा दे सरकार। आरोपी पुलिसकर्मियों को जेल भेजे मुख्यमंत्री। यानी मामला कुछ भी हो, सियासी बयानबाजी तुरंत हो जाती है, पक्ष विपक्ष एक दूसरे पर हमलावर हो जाते हैं। कुल मिलाकर मामला क्या था, किस तरह से ये सब सारी चीज़ें हुई, इस पर न फोकस करते हुए सियासी बयानबाजी लगातार जारी है। राष्ट्र से जुड़ी हर बड़ी खबर के लिए जुड़ रही है VOP HINDI के साथ। अगर आपने VOP HINDI को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन कर दीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट सेक्शन में जाकर बेबाकी से अपनी राय रखिए।